Good morning student. Today we are going to study use of get. Get means करवाना। Student, get means करवाना। गेट का मतलब होता है कि जब हम किसी से कोई काम करवाते हैं, यानी जब हम किसी से कोई काम करवाते हैं तो वहाँ पर गेट का यूज किया जाता है। गेट के साथ आपको जो पैटर्न यूज किया जाता है वो है गेट प्लस सब्जेक्ट या समथिंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। गेट सब्जेक्ट या समथिंग वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये सब्जेक्ट और समथिंग वो चीज़ है बच्चों जिस पर काम हो रहा है, यानी कोई यहाँ पर सब्जेक्ट भी आ सकता है और कोई चीज़ भी आ सकती है। तो पहले हम गेट लगाएंगे, फिर वो सब्जेक्ट या समथिंग आएगा और फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करेंगे, जैसा कि आपने लेट में पढ़ा था। तो चलिए देखते हैं। जैसे एक सिंपल एग्जांपल, पत्र लिखो। अगर हमें सिंपल में लिखना होगा तो हम लिखेंगे राइट अ लेटर। क्या लिखेंगे बच्चों? राइट अ लेटर। लेकिन अब उसी को अगर हमें गेट के फॉर्म में चेंज करना है तो हम लिखेंगे पत्र लिखवाओ। खुद लिखकर नहीं, किसी और से लिखवाओ। मतलब उसमें हम खुद काम नहीं करते हैं, किसी और से काम करवाते हैं। तो वहाँ पे होगा पत्र लिखवाओ, गेट अ लेटर रिटन। इसी तरह से एक और एग्जाम्पल देखिए, मसाला पीसो, ग्राइंड स्पाइस। इसका जब हम गेट में चेंज करेंगे तो हो जाएगा मसाला पिसवाओ, गेट स्पाइस ग्राउंड। ग्राउंड आपका थर्ड फॉर्म है और स्पाइस पर वर्क हो रहा है और ये दोनों आपका समथिंग है। ठीक है, ये दोनों आपका समथिंग है, ये दोनों एग्जाम्पल समथिंग का है। इसी तरह से नेक्स्ट सब्जेक्ट का एग्जाम्पल चलिए देखते हैं। रमेश को डांटो। यहाँ पर वर्क किस पे हो रहा है? रमेश पे वर्क हो रहा है। रमेश को डांटो, स्कोल्ड रमेश। और जब इसको हम चेंज करेंगे गेट वाले फॉर्म में तो हो जाएगा रमेश को डटवाओ, यानी गेट रमेश स्कोल्डेड, यानी काम किस पर हो रहा है? रमेश पे हो रहा है। तो गेट रमेश स्कोल्डेड। रवि को पीटो, बीट रवि।
और जब इसे चेंज किया जाएगा तो रवि को पिटवाओ, गेट रवि बीटेन। और ये दोनों एग्जाम्पल आपका किस पर है बच्चों? सब्जेक्ट पे। यानी हम यहाँ पर देख रहे हैं कि चाहे समथिंग आए या सब्जेक्ट आए, हमारा पैटर्न में बस गेट और सब्जेक्ट या समथिंग और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देंगे तो हमारा गेट वाला फार्मूला तैयार हो जाएगा। इसको जो ऑर्डर रिक्वेस्ट है उस ऑर्डर रिक्वेस्ट में भी जैसे आप लिखते आए हैं वैसे लिख सकते हैं। जैसे पत्र लिखो, राइट अ लेटर होता है, तो जब इसको चेंज करेंगे पत्र लिखवाओ, गेट अ लेटर रिटर्न। इसी तरह से जो ऑर्डर रिक्वेस्ट का फॉर्म था, मत लिखो, पत्र मत लिखवाओ, don't get a letter written. पत्र कभी मत लिखवाओ, never get a letter written. पत्र कभी भी मत लिखवाओ, never ever get a letter written. पत्र जरूर लिखवाओ, do get a letter written. और जब इसको रिक्वेस्ट में, हैबिट में, प्लूरल और सिंगुलर हैबिट में चेंज करेंगे तो वो सारा चेंज होता जाएगा। जैसे एक एग्जांपल, पत्र लिखवाइए, please get a letter written, please get a letter written. मैं पत्र लिखवाता हूँ, I get a letter written. काम किस पे हो रहा है? लेटर पे हो रहा है। राम पत्र लिखवाता है, Ram gets a letter written. चूंकि आप जानते हैं कि सिंगुलर में यस का यूज किया जाता है, तो इस प्रकार से स्टूडेंट आप सेंटेंस को बना सकते हैं। Thank you.